देखिए, हमारा Applied Maths फर्स्ट में चैप्टर नंबर अब नेक्स्ट स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटी वन, वर्धमान तथा ह्रासमान फलन, increasing and decreasing functions and question practice. छोटा सा चैप्टर है, छोटे से कंसेप्ट हैं, ज़रा से कंसेप्ट्स हैं और इस पे क्वेश्चंस जो हैं वो कम आते हैं, बल्कि इस बुक में जो मेरे पास है उसमें तो कोई भी नहीं आया आज तक, लेकिन एक्चुअली सिलेबस में है तो इसलिए जो है वो हम इसको थोड़ा सा करे ले रहे हैं। और ऐसा भी है सिलेबस में कि कहने का मतलब है कि आप जो है इसको इसके कंसेप्ट्स जो हैं वो जानते भी होंगे थोड़े बहुत पहले, और बस थोड़ा सा आप उसे और दूसरी नज़र से देखेंगे तो आपको यहाँ भी कंसेप्ट्स जो हैं वो समझ में आ जाएंगे। तो किस टाइप के क्वेश्चंस हैं और किस तरह से उसे सॉल्व करना है वो हम इसमें बता देंगे आपको, हल्का फुल्का आपको दो चार क्वेश्चन भी करा देंगे, तो आप उनकी प्रैक्टिस करके चले जाइएगा। इन केस अगर एक नंबर में, दो नंबर में, ज़्यादा नंबर में क्वेश्चन नहीं आता है, लेकिन पाँच नंबर में भी पूछ सकते हैं उसे। तो चूंकि अभी तक आया नहीं है इसलिए पैटर्न ज़्यादा इसके बारे में नॉलेज नहीं है इन लोगों को, तो इसलिए हम इसको जो है वो एक ही वीडियो में कवर कर देंगे। तो देखिए, स्टार्ट करने से पहले इसके कंसेप्ट्स हम कुछ बातें जो हैं वो बताना चाहते हैं कि जब हम रियल एनालिसिस डिस्कस करते हैं, यानी कि मैथमेटिक्स में सेट थ्योरी वगैरह और ये सब डिस्कस करते हैं, तो वहाँ पे जो है वो कुछ सिंबल्स ऐसे चलते हैं जिनकी ज़रूरत पड़ती है हमें बार बार। तो उसमें से एक सिंबल होता है ये, इसको आप ध्यान रखेंगे, जिन्होंने पढ़ा है ठीक है, नहीं पढ़ा है तो वो फॉर एवरी, इसका मतलब होता है फॉर एवरी। एक और सिंबल जो हम यूज करते हैं जिसकी जरूरत इसमें पड़ेगी, देयर एग्जिस्ट। देयर एग्जिस्ट का मतलब है कि कोई एक चीज ऐसी एग्जिस्ट करती है जिसके लिए फलानी फलानी कोई भी चीज हम कह दे रहे, कह रह सकते हैं, ठीक है ना। एक सिंबल ये चलता है, ये इसको कहते हैं बिलोंग्स टू, ठीक है ना। यानी कि कोई सेट है हमारे पास और उसमें कोई हमने एक मेंबर ले लिया, उसके दो मेंबर ले लिए, तीन मेंबर ले लिए, तो वो उस सेट के, उस गैप के जो हैं वो मेंबर्स हैं, इस बात को डिनोट करने के लिए जो है वो आ, हम इसका बिलोंग्स टू का इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद जो है वो कुछ ब्रैकेट्स चलते हैं, आ, आप ध्यान दीजिए, जैसे ब्रैकेट्स में आ, जैसे ये नंबर लाइन हो गई आपके पास और इसमें ये ज़ीरो हो गया, ये प्लस इनफाइनाइट, इधर माइनस इनफाइनाइट हो गया। इस पे मान लिया सपोज करिए दो पॉइंट हमने ए और बी ले लिए। अब मैं बात कहता हूं कि ए और बी के बीच का हर पॉइंट लेना है, ठीक है ना। तो इसको हम करते हैं ब्रैकेट्स से यूज करते हैं। ये ब्रैकेट्स जो हैं वो एक्चुअली अंतराल को बताने के लिए यूज करते हैं, ठीक है ना। अंतराल मतलब कहाँ से कहाँ तक के सारे पॉइंट्स लेने हैं बीच के।
जैसे मान लिया सपोज करिए मैंने दो तरह से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, एक तो ए कॉमा बी और ओपन ब्रैकेट। जब हम इस तरह से ब्रैकेट लगा देते हैं तो हम इसे ओपन ब्रैकेट कहते हैं, और जब हम ए कॉमा बी इसमें क्लोज्ड कर देते हैं तो इसे हम क्लोज्ड ब्रैकेट कहते हैं। अब ओपन ब्रैकेट का मतलब समझ लीजिए। ओपन ब्रैकेट का मतलब होता है कि हमारा जो पॉइंट लिया जा रहा है वो ए और बी के बीच में है, एक्स जो है हमारा ए और बी के बीच में है, ये इसका मतलब होता है ओपन ब्रैकेट का। ए और बी के बीच में है लेकिन ए और बी नहीं है उसमें शामिल, समझ रहे हैं। जैसे मान लिया मैंने कहा कि ऐसे बच्चे चाहिए जिनकी हाइट चार फीट से पांच फीट तक हो, लेकिन उसमें चार फीट और पांच फीट वाले नहीं चाहिए, चार से ज्यादा हो और पांच से कम हो। चार अगर है तो नहीं इंक्लूड करेंगे, पांच है तो नहीं इंक्लूड करेंगे, तो ऐसे केस में हम इसको ओपन ब्रैकेट से रिप्रेजेंट करते हैं। अच्छा, क्लोज्ड ब्रैकेट क्या होता है? क्लोज्ड ब्रैकेट ये होता है कि आप x में a और b के बीच में तो लेंगे सारी वैल्यूज, लेकिन साथ ही साथ a और b को भी ले सकते हैं, तो ऐसे केस में फिर हम यूज करते हैं इसमें क्लोज्ड ब्रैकेट, ठीक है ना। इसमें क्या है, चार और पा-, पांच फीट के बीच के बच्चे चाहिए, जिसमें चार फीट भी शामिल कर सकते हैं और पांच फीट भी, मतलब बाउंड्रीज भी अगर शामिल कर ली जाए तो उस केस में जो है उसको कहा जाता है क्लोज्ड ब्रैकेट। अब अगर मान लिया सपोज करिए हम ये कहना चाहते हैं कि इसके अंदर एक एक्स लेना है, ठीक है ना, तो हम इस बात को इस तरह से लिखेंगे कि, अ, एक्स और किसको बिलोंगिंग टू, बिलोंग्स टू और ये इंटरवल, ठीक है ना, अंतराल को इंटरवल कहते हैं इंग्लिश में। X belongs to A B, इसका मतलब यह है कि x की वैल्यू जो है वो a और b के बीच में हो सकती है, a और b नहीं होंगी क्योंकि ये ओपन ब्रैकेट की फॉर्म में लिखा गया है, ठीक है ना। अगर हम कहते हैं x belongs to, uh, closed bracket A B, इसका मतलब ये हुआ कि x जो है वो a और b के बीच में भी हो सकता है, a भी हो सकता है और b भी हो सकता है। ये इसका बिलोंग्स टू का वर्ड ये मतलब है। फॉर एवरी का मतलब होता है जैसे कोई कंडीशन सबके लिए फिट बैठने लगे, मान लिया a और b के बीच में जितने x हैं सबके लिए कोई कंडीशन फिट बैठ रही है, तो मैं ऐसे लिख सकता हूं कि दिस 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 कंडीशन और क-, किसके लिए एग्जिस्ट कर रही है, for every x belonging to interval a comma b, समझ रहे हैं। जब जैसे हमें ये शो करना है कि ये सारी चीजें घटना सारे एक्स जो है इसके अंदर के ए से बी लेकर बी तक के सारे एक्स के लिए सही है, तो हम वो कंडीशन लिख करके और ऐसे लिख सकते हैं फॉर एवरी, इसका यूज करेंगे एंड एक्स बिलोंगिंग टू इतना है, मतलब एक्स इस इंटरवल में से कोई भी एक्स ले लो, फॉर एवरी एक्स, हर एक्स के लिए और जो इस इंटरवल का मेंबर है ये घटना सत्य है, ये स्टेटमेंट ट्रू है, ये मतलब है। There exist का भी इसी तरह से इस्तेमाल करते हैं कि जैसे मान लिया सपोज करिए ये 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 कंडीशन है और इस कंडीशन को सेटिस्फाई करने के लिए there exist x belonging to A comma B, जैसी सिचुएशन बनेगी उस तरह से शॉर्ट में उसको लिखना पड़ता है। तो उसके लिए हमारे पास ये सिंबल्स जो हैं वो थोड़ा सा चलते हैं, तो इनके बारे में अगर किसी को नहीं पता है तो जान लें, और अगर पता है तो बहुत अच्छी बात है, रिवाइज हो गया होगा आपका। अब सबसे पहले हम देखते हैं इंक्रीजिंग फंक्शन क्या होता है।
तो पहले डेफिनेशन पढ़ेंगे कि वर्धमान फलन क्या होता है। मतलब ऐसा फंक्शन जिसकी वैल्यू इंक्रीज करती चली जाए तो वो हमारा वर्धमान फलन यानी कि इंक्रीजिंग फंक्शन कहलाता है। नाम से ही पता लग रहा है, जैसे मान लिया सपोज करिए ओरिजिन है, एक्स एक्सिस है, वाई एक्सिस है और कोई इंटरवल हमारा ए और बी है, और इस इंटरवल में मान लिया कोई फंक्शन हमारा इस तरह से है, देखिए इस पर ये इस तरह से डिफाइंड है और ए से लेकर के बी तक आप देखिए वैल्यू बढ़ती चली जा रही है, तो ये हमारा फंक्शन जो है वो इंक्रीजिंग फंक्शन कहलाएगा। ये कंडीशन है मतलब इंक्रीजिंग फंक्शन की। लेकिन इस कंडीशन को बढ़ता तो जा रहा है, ये तो आपने देख लिया ग्राफ में, लेकिन इसको हम लिखेंगे कैसे? तो लिखने के लिए क्या है, हम इसमें ऐसे बताएंगे कि अगर हम इसके अंदर दो पॉइंट्स लें, दो वैल्यू लें x1 x2, ठीक है, और इस x1 पे हम फंक्शन की वैल्यू निकालें, सपोज देखिए y axis पे फंक्शन वैल्यू मिलेगी fx1, और x2 पे हम फंक्शनल वैल्यू निकालें और वो सपोज मान लिया हमें मिली fx2, ठीक है ना। तो देखिए अगर x1 छोटा है तो फंक्शनल वैल्यू भी छोटी है और x2 बड़ा है तो फंक्शनल वैल्यू भी बड़ी है, इसलिए मैं ये कह सकता हूं कि ये इंक्रीज कर रहा है। मतलब x की वैल्यू बढ़ाने पर फंक्शन में y की वैल्यू यानी कि फंक्शन की वैल्यू इंक्रीज कर रही है, इसलिए मैं इसको कह सकता हूं कि ये हमारा इंक्रीजिंग फंक्शन है। मुझे बताइए बात समझ में आ रही है किस तरह से हम इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग फंक्शन पहचानेंगे? तो ये तरीका है इंक्रीजिंग फंक्शन का पहचानने का। x1 x2 मैंने दो पॉइंट लिए जिसमें से x2 बड़ा है x1 बड़ा है, इस पे fx2 बड़ा निकला है और fx1 बड़ा छोटा निकला है। पॉइंट छोटा तो वैल्यू भी छोटी, पॉइंट बड़ा तो वैल्यू भी बड़ी, तो हमारा इसका मतलब ग्राफ जो है वो ऊपर चढ़ रहा है, यानी कि वैल्यू हमारी जो है वो बढ़ रही है। समझ रहे हैं? तो हम ये कहेंगे कि फलन हमारे पास अगर fx है, फलन fx को अंतराल ए बी, अंतराल ए कॉमा बी में इंक्रीजिंग कहते हैं, इंक्रीजिंग फंक्शन कहते हैं। कब कहते हैं? यदि, ध्यान दीजिए किसी इंटरवल में डिफाइन होता है, हो सकता है वो यहाँ पे बढ़ रहा हो बाद में जाके कम होने लगे, तो हमेशा जो है इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन जो निकाले जाते हैं वो आपके इंटरवल्स में निकाले जाते हैं, ठीक है ना। तो इसका ये है कि यदि अब कंडीशन क्या आएगी, x1 less than x2, ध्यान दीजिए आप, x1 less than x2 अगर मेरे पास है तो इंप्लाइज ये इस बात को इंडिकेट करे कि fx1 भी fx2 से छोटा होगा। समझ रहे हैं बात को? और साथ ही साथ एक कंडीशन और भी लगा दी जाती है बराबर की भी, ठीक है ना। ये बड़ी अजीब सी बात है जो आपको लगेगा कि इंक्रीजिंग है तो बराबर कैसे होगा, है ना, लेकिन बराबर को भी हम इंक्रीजिंग में इंक्लूड करेंगे। आपको हम बाद में बताएंगे स्ट्रिक्टली इंक्रीजिंग मतलब केवल केवल Increasing, तो उसमें ये इक्वल टू साइन हट जाएगा। अभी हम जनरल चलाएँगे कि अगर x1 x2 में x1 छोटा है x2 बड़ा है, तो उसकी अगर फंक्शनल वैल्यू x1 पे छोटी है और फंक्शनल वैल्यू x2 पे बड़ी है या बराबर है, तो उस केस में हम उसे Increasing फंक्शन कहते हैं, ठीक है ना। और मैं लिख सकता हूं जहां x1 x2 कहां से ले लिए हैं आपने, तो जहां जो x1 x2 हैं वो बिलोंगिंग बिलोंग्स टू को कौन सा, इस इंटरवल से बिलोंग करते हैं। तो देखिए ये जो सिंबल था वो मैंने आप यूज किया है, इसीलिए जो है मैं इसको समझा रहा था आपको पहले। अब आप देखिए आपको ये चीज़ क्लियर हो रही है। हम इन शॉर्ट कह सकते हैं, डायरेक्ट इसको अगर हम कहना चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं, यदि x का मान बढ़ने से, ये डेली लाइफ की लैंग्वेज हो गई, यदि x का मान बढ़ने से, देखिए x का मान बढ़ा, बढ़ने से फंक्शनल वैल्यू यानी कि फलन का मान, फलन का मान बढ़ता है, बढ़ता है या बराबर रहता है, बराबर का भी साइन है, या बराबर रहता है, ठीक है ना, तो फलन उस अंतराल में, उस अंतराल ए बी में वर्धमान फलन यानी कि Increasing फंक्शन कहलाता है। आप जरा इसको नोट कर लें, इसको ध्यान दें इस पे। अब देखिए इसी के बेस पे हम डिफाइन करते हैं Decreasing फंक्शन। तो देखिए फर्क कहाँ आएगा, Decreasing फंक्शन यानी कि ह्रासमान, ह्रास हो रहा है मतलब कम होता चला जा रहा है। तो एफ एक्स को अंतराल ए बी में Decreasing फंक्शन कहते हैं, Decreasing फंक्शन कहते हैं यदि, अब देखिए डिक्रीज हो रहा है यानी कि कम हो रहा है, ये ग्राफ हमारा कैसा बनेगा, ध्यान दीजिए, ये ग्राफ अब हमारा जो है वो बनेगा जाकर के इस तरह से, ये, ठीक है ना, ये आपका ग्राफ बनेगा जाकर के। और इसमें अब आप देखिए यही इंटरवल है हमारे पास, ए और बी, ये इंटरवल हो गए। अब इसमें जो है वो मैं देख रहा हूं कि x1 पे जो है वैल्यू वो तो ज़्यादा है एफ एक्स वन, और x2 पे जो वैल्यू है वो आपकी जो है वो कम है, ठीक है ना। तो ऐसे केस में जो है डिक्रीज कर जाएगा। तो x1 less than x2, मैंने x पॉइंट तो मैंने x1 और उससे बड़ा x2 लिया, लेकिन जो उस पर एफ एक्स वन है वो आपका ग्रेटर आर इक्वल टू है। ये कंडीशन बदल गई जहां x1 x2 belonging to A B. तो यदि x का मान बढ़ने से, ये देखिए x का मान बढ़ा है लेकिन फंक्शन क्या हो गया, कम, फलन का मान कम हो जाता है या बराबर रहता है, तो फलन उस अंतराल ए बी में ह्रासमान फलन कहलाता है। समझ रहे बात? आप इसको क्लियर करिए। आप एक क्वेश्चन पूछ सकते हैं मुझसे कि सर ये जो है वो इक्वल टू यहाँ भी लगा है और इक्वल टू पहले वाले में लगा था, तो अगर कोई फंक्शन इक्वल रह रहा है तो हम उसे Increasing बोलेंगे या Decreasing बोलेंगे। तो देखिए ये एक कंफ्यूजन है, मैं पहले ही बता दे रहा हूँ आपको कि इक्वल टू की कंडीशन जो है वो आप अपने हिसाब से Increasing में भी मान सकते हैं उसे और Decreasing में भी मान सकते हैं, ठीक है ना। तो वो एक डाउट मैं पहले ही क्लियर कर देता हूँ, आप इस डेफिनेशन को नोट करें।
अब देखिए, अब नेक्स्ट टॉपिक डालते हैं हम। स्ट्रिक्टली ग्राफ को छोड़ देते हैं थोड़ा सा, ग्राफ अब दोबारा नहीं बनाना है। आ, एक हालांकि ग्राफ का भी मतलब आप समझ ही जाओगे। इसमें देखिए स्ट्रिक्टली, स्ट्रिक्टली Increasing फंक्शन यानी कि पूर्णतः वर्धमान फलन। जब हमने ये कह दिया कि पूरी तरह से बढ़ता ही बढ़ता है, स्ट्रिक्टली हम इन कह रहे हैं Increasing है, तब जो है आपकी इक्वल टू वाली कंडीशन हट जाती है। देखिए फलन एफ एक्स को इसमें इसमें Increasing कहेंगे, कंडीशन वैसे क्या होती थी, x one less than x two, f x one less than less or equal to होता था, तो केवल इसमें लेस आएगा। ध्यान दीजिए इक्वल टू का साइन हट जाएगा, ठीक है ना। इसका मतलब इसका मान अगर बढ़ता है, ठीक है ना, बराबर होती है वाली लाइन हट जाएगी, तो फलन उस अंतराल में Increasing यानी कि वर्धमान फलन कहलाएगा, पूर्णतः वर्धमान। पूर्णतः वर्धमान का मतलब है, इसका मतलब यहाँ पे जो इक्वल टू का साइन था वो चीज हट जाती है। आप इसकी पिक ले लीजिए या फिर इसको नोट कर लें या समझ लें, जैसे भी है। ऐसे ही अगर हम स्ट्रिक्टली Decreasing फंक्शन करेंगे तो स्ट्रिक्टली Decreasing फंक्शन में यानी कि पूर्णतः ह्रासमान फलन कहेंगे, तो x one less than less than equal to पे ये ग्रेटर देन हो जाएगा, बस इक्वल टू का साइन हट जाएगा और ये जो है आपका पूर्णतः ह्रासमान फलन हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आपको पता लग गया कि Increasing Decreasing होना एक अलग चीज है, इसमें आपका इक्वल टू का भी साइन चलता है, लेकिन स्ट्रिक्टली Increasing या स्ट्रिक्टली Decreasing इस केस में आपका इक्वल टू का साइन हट जाता है। ये चीज मेन चीज हम बताना चाह रहे थे। अब आप डिफरेंट डिफरेंट बुक में देखेंगे तो डिफरेंट डिफरेंट तरीकों से तरह तरह की लैंग्वेज बना के लिखा जा सकता है। आप मतलब समझ गए इसका कौन Increasing है कौन Decreasing है, ये चीज आप क्लियरली पता कर सकते हैं। एक नोट, एक चीज और समझने की कोशिश करिए, अगर हमारे पास कोई फंक्शन एफ एक्स है, ठीक है ना, एफ एक्स है यदि हमारे पास, और ये हमारे पास जो है वो Increasing है या Decreasing कुछ है, ठीक है ना, Increasing Decreasing है कुछ, तो इसका मतलब यह आवश्यक नहीं है, यह आवश्यक नहीं है कि फंक्शन जो है हमारा वो स्ट्रिक्टली Increasing हो या स्ट्रिक्टली Decreasing हो। मतलब कहने का यह है कि अगर आपका फंक्शन Increasing Decreasing दिया है और इक्वल, मतलब उसमें इक्वल टू की भी कंडीशन होल्ड करेगी, तो वो इसका मतलब ये नहीं है कि वो स्ट्रिक्टली Increasing और स्ट्रिक्टली Decreasing ही हो भी होगा। वो हो सकता है कि आ, मतलब स्ट्रिक्टली Increasing या Decreasing ना हो, हो सकता है हो भी, क्योंकि वो सीधी सी बात है, उसमें इक्वल टू की साइन है, क्योंकि इक्वल टू के भी वो केस में आप वो कह सकते हो, और यहाँ पर जो है वो स्ट्रिक्टली वाला वर्ड तभी लगेगा जब इक्वल टू का साइन होल्ड ना करे। तो खैर इस नोट की कोई खास ज़रूरत नहीं है, आपको अगर ज़रूरत पड़ती होती तो मैं इसको और एलेबोरेट करता। तो ये हमारे पास एक कंडीशन थी।
अब बात आती है कि हम ये पहचानेंगे कैसे, ठीक है ना, किस तरह से हम ये पहचानेंगे कि ये जो है वो फंक्शन Increasing है या Decreasing है किसी इंटरवल में। तो इस चीज़ को पहचानने के लिए देखिए हम अब डिफरेंशिएशन, हमारी यूनिट का नाम क्या है, यूनिट का नाम है अवकल गणित सेकंड। इसका मतलब यह है कि Increasing Decreasing फंक्शन को पहचानने का कोई तो तरीका होगा डिफरेंशिएशन से रिलेटेड। तो वो पहचानने का तरीका देखिए कैसे दिमाग लगाया लोगों ने कि अगर हमारे पास, देखिए आप, अगर मेरे पास Increasing फंक्शन है तो इसका मतलब इस तरह का फंक्शन होगा, ठीक। अगर मेरे पास Decreasing फंक्शन है तो इसका मतलब इस तरह का फंक्शन होगा। मैं पहले कंसेप्ट समझा रहा हूँ, ठीक है ना, उसके बाद बता दूंगा, मैं लिखवा दूंगा कि आपको जो है वो टेस्ट कैसे करते हैं। वर्धमान हेडिंग है इसकी, वर्धमान तथा ह्रासमान फलन, ह्रास है, हा के साथ रा लगेगा, ह्रासमान फलन की जांच, इसकी टेस्ट कैसे करते हैं, testing of increasing and decreasing function. तो इसकी जांच करने के लिए आप क्या करोगे, सबसे पहले दिमाग लगाओ कि अगर मेरे पास Increasing फंक्शन है तो ऐसा है, ये आपका x है, ये y है, और ये अगर आपका Decreasing फंक्शन है तो वो इस तरह का होगा, ठीक है ना, x है, ये y है, y को ही fx कहते हैं तो ये fx भी लिख सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। अब आप देखिए इसमें पहचान क्या है, अगर मेरा Increasing फंक्शन है तो मैं उसमें कोई भी इंटरवल दे दिया तो उसमें किसी भी पॉइंट को अगर सेलेक्ट करूं और उस कर्व की टेंजेंट खींचूं, समझ रहे हैं आप, तो वो कर्व की टेंजेंट एक्स एक्सिस के पॉजिटिव जो एंगल बनाएगी, एंगल एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से जो एंगल बनाएगी वो थीटा आपका बिटवीन जीरो टू नाइन्टी, यानी कि न्यून कोण होगा, यानी कि अगर इंग्लिश में बोलें तो एक्यूट एंगल होगा। ये बात ध्यान दीजिए आप, ठीक है ना। और अगर Decreasing फंक्शन है इस तरह से, तो अगर आपने इसके ऊपर कोई पॉइंट लिया और उस पर टेंजेंट खींची तो उसकी जो स्लोप होगी, उसका जो एंगल बनेगा, स्लोप बाद में बात करेंगे, पहले एंगल देख लीजिए, एक्स एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन से जो थीटा होगा वो आपका 90 डिग्री से ज्यादा होगा, इस तरफ होगा ना, 90 ये हो गया, अब उधर की तरफ अगर गए तो 90 से कम, इधर आ गए तो 90 से ज्यादा। इसका मतलब यहाँ पे थीटा आपका 90 से 180 के बीच में होगा, यानी कि वो अधिक कोण होगा, यानी कि इंग्लिश में बोले तो ऑब्ट्यूज एंगल होगा। ये बात आप दिमाग में रखिए, ये समझ में आ रही होगी। अब आप ये देखिए कि अगर मान लिया सपोज करिए ऐसे केस में अगर हम देखें कि थीटा जीरो से 90 है और ऐसे केस में अगर मैं स्लोप निकालने की कोशिश करूं, यानी कि स्लोप क्या होता है, m is equal to tan theta होता है, तो अगर मैं यहाँ पे स्लोप निकालने की कोशिश करूं तो आप देखिए टेन नाइन जब जीरो से 90 में रखेंगे तो यहाँ पे ये पॉजिटिव वैल्यू आएगी, और ऐसे में अगर मैं यहाँ पे स्लोप निकालने की कोशिश करूँ टेंजेंट की, तो m is equal to tan theta, theta आपका जीरो से एक सौ अस्सी है, इसका मतलब ये नेगेटिव वैल्यू आएगी। ठीक है, ये चीज क्लियर हो गई। अब देखिए आप स्लोप निकालने का एक तरीका हमारे पास क्या होता है, आप डी वाई बाई डी कर दीजिए उस पॉइंट पे, तब भी तो हमें स्लोप मिल जाती है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं d y by d x कर दूं, ठीक है ना, स्लोप पॉजिटिव है, इसका मतलब स्लोप ही तो डी वाई डी एक्स निकालता है, तो डी वाई डी एक्स अगर मैं कर दूं तो देखिए वो पॉजिटिव निकलेगा, इसका मतलब ग्रेटर देन जीरो निकलेगा। तो ये हमारी कंडीशन होती है कि अगर आपका इंक्रीजिंग फंक्शन है तो इंक्रीजिंग फंक्शन के लिए आपका d y by d x क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। और ऐसे केस में देखिए d y by d x slope जो है डी वाई डी एक्स है और वो नेगेटिव है यानी कि लेस देन जीरो है, तो ये कंडीशन मेरी डिक्रीजिंग फंक्शन की हो जाती है कि अगर आपके पास कोई फंक्शन डिक्रीजिंग है, टेस्ट करना है, तो आप ग्राफ तो ड्रॉ मत करो, आप डी वाई डी एक्स निकालो और अगर वो लेस देन जीरो आ जाए तो हमारा वो फंक्शन जो है वो डिक्रीजिंग होगा। अब जिस पॉइंट पे आपको टेस्ट करना था वो फंक्शन, वो पॉइंट आप यहाँ पे at the point x one y one उस पर निकाल लीजिए, ये d y d x at that point x one y one, और इससे हमारा पता लग जाएगा कि हमारा फंक्शन इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है। तो देखिए अब हम इस कंसेप्ट को जरा लिख लेते हैं लैंग्वेज में, वर्धमान तथा ह्रासमान फलन की जांच, testing of increasing and decreasing functions. इस अब कंसेप्ट आप समझ चुके हैं तो अब आपको ये ढंग से समझ में आ जाएगा। जब भी आपको इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग निकालना होता है फंक्शन तो वो दो तरीके से निकालने को आता है, या तो वो किसी पॉइंट पर दे देंगे, केस फर्स्ट किसी पॉइंट पर, तो किसी बिंदु मान लिया सपोज करिए एक्स वन वाई वन है और आपसे कहेंगे इस इस पॉइंट पे ये फंक्शन इंक्रीजिंग है या डिक्रीजिंग है। और केस सेकंड जो है वो किसी अंतराल में, कभी-कभी वो आपको कह देते हैं कि इस अंतराल में बताइए कि वो जो फलन है आपका डिक्रीजिंग है या इंक्रीजिंग है, या फिर आपको फंक्शन दे देंगे और कहेंगे वो किस अंतराल में इंक्रीजिंग है या किस अंतराल में डिक्रीजिंग है। अंतराल निकालने वाले भी क्वेश्चन आते हैं, तो वो भी आपको जो है वो ध्यान रखना है दोनों चीजें, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम अगर अंतराल आपको जैसे ए कॉमा बी दे दिया, इसके अंदर हर पॉइंट पे अब आपको टेस्टिंग करनी है। तो देखिए इसके लिए क्या कंडीशन बनेगी, अगर मान लिया सपोज करिए किसी बिंदु पर आपका फंक्शन टेस्टिंग करना है, तो हम देखिए सबसे पहले हम इंक्रीजिंग फंक्शन की टेस्टिंग कैसे करेंगे और डिक्रीजिंग फंक्शन की कैसे टेस्टिंग करेंगे। तो हम क्या करेंगे, d y by d x at the point x one y one निकालेंगे और अगर ये ग्रेटर देन जीरो आता है तो हमारा फंक्शन इंक्रीजिंग बनेगा, ठीक है ना। और अगर मैं d y by d x at the point x one y one निकालता हूँ और वो लेस देन जीरो आता है तो हमारा फंक्शन कैसा होगा, डिक्रीजिंग होगा। अब अगर किसी अंतराल में आपको इंक्रीजिंग करना है या डिक्रीजिंग करना है तो इसमें पूरे हर पॉइंट पे करना पड़ेगा आपको। जैसे अंतराल ये दे दिया ए कॉमा बी, इसमें दे दिया आपको, अब हर पॉइंट पे यही चीज निकालनी पड़ेगी। तो हर पॉइंट पे तो नहीं निकालनी पड़ती, वो दूसरे तरीके होते हैं उससे निकल आती है। तो आप देखिए अगर इंक्रीजिंग करना है तो इसका मतलब ये होगा d y by d x is greater than zero, वो तो ग्रेटर देन जीरो की तो कंडीशन होती है। अब देखिए मैं क्या लिख रहा हूँ, फॉर एवरी एक्स, उस प्रत्येक x के लिए जो कि इस इंटरवल को बिलोंग करता है, मतलब इस इंटरवल के अंदर जितने भी x होंगे उस हर एक x के लिए आपका dy by D x अगर जीरो है तो हम कहेंगे कि उस अंतराल में वो फलन इंक्रीजिंग है। समझ रहे बात को? तो उस केस में जो है वो आपका मतलब पूरे इंटरवल में ऐसा ना हो कि पूरे कुछ इंटरवल ऐसे होते हैं ना, मैं बता दूं आपको, जैसे इंटरवल ए बी है, इसमें ए और बी है, इसमें पता लगा थोड़ी देर के लिए ऐसे चला फिर नीचे उतर आया। अब आप देखो ए से बी में क्या इंक्रीजिंग है, इंक्रीजिंग भी है थोड़ी देर तक, थोड़ी देर तक डिक्रीजिंग भी है। तो हर x के लिए आप जो है d y d x for every x belonging to a b, तो हर x के लिए आप जो है d y d x for every x belonging to a b, इसका मतलब इंटरवल के प्रत्येक x के लिए डी वाई डी एक्स आपका ग्रेटर देन जीरो है तो आपका फंक्शन जो है वो इंक्रीजिंग होगा। ये कंडीशन अब देखिए लैंग्वेज, ये जो सिंबल्स है मैंने पहले समझा दिए थे आपको, तो अब जो है समझ में आ रहे होंगे। यहाँ पे क्या लिख दोगे, d y by d x less than zero for every x belonging to a b, ठीक है ना। ये आपके कंसेप्ट हो गए। अब इसके ऊपर जरा हम कुछ क्वेश्चंस करते हैं। देखिए दिखाइए कि फलन f x equal to two x cube plus nine x square plus twelve x plus twenty, first part है x equal to to पर वर्धमान फलन है और x equal to minus one point one one पर ह्रासमान फलन है। ये हमें इसमें शो करना है। तो देखिए दो क्वेश्चन है इसमें इन्वॉल्व, एक इंक्रीजिंग का और एक डिक्रीजिंग का है, और पॉइंट आपको दिया है, यानी कि अभी जो मैंने टेबल बनाई थी, ये केस बनाए थे, हैरारिकी बनाई थी यहाँ पे, हैरारिकी में देखिए लेफ्ट साइड में पॉइंट पे डिफाइन होता है, तो उसी पॉइंट पे डी वाई डी एक्स निकाल लेते हैं। पॉजिटिव आ रहा है तो पॉजिटिव वो इंक्रीजिंग हो जाएगा, नेगेटिव आ रहा है तो डिक्रीजिंग हो जाएगा। सिंपल सा कंसेप्ट है, उसी को एग्जीक्यूट करना है। देखिए यहाँ पे हमारे पास क्या हो गया, y is equal to हो गया two x cube plus nine x square plus twelve x plus twenty, ये हमारे पास फंक्शन हो गया। एफ एक्स या वाई वो बात वही है, ठीक है ना। अब हम क्या करेंगे, डी वाई बाई डी एक्स कर देंगे, तो डी डी एक्स करेंगे। अब थोड़ा शॉर्ट करता हूँ मैं, देखिए तीन दूना छः एक्स स्क्वायर प्लस नौ अठारह एक्स प्लस ट्वेल्व, इसका वन हो गया और इसका कांस्टेंट का जीरो हो गया। अब आप d by d x first part कर रहे हैं ना, अब first part d by d x तो निकाल लिया हमने, चलिए ये फर्स्ट है, इसको सेकंड मान लिया। अब फर्स्ट पार्ट करिए, d y by d x at the point x equal to two निकाल रहे हैं, तो देखिए कितना हो जाएगा, सिक्स इंटू टू का square eighteen into two plus twelve, ये हो जाएगा six into four plus thirty six plus twelve. देखिए कुछ ना कुछ चौबीस प्लस छत्तीस प्लस बारह जोड़ने की जरूरत नहीं है, पॉजिटिव ही आएगा, ठीक है ना। तो d y d x at x equal to two positive है, अतः हमारा जो फलन है, अतः फलन f x x equal to two पर वर्धमान है, ठीक है ना, प्रूफ हो गया। देखिए इतने आसान क्वेश्चन के लिए जो है वो हम ये चैप्टर अगर छोड़ दें कि इसमें से कहीं कुछ नहीं आया है तो हम इससे बड़े बेवकूफ़ नहीं होंगे।
ठीक है ना। ये अगर आ गया क्वेश्चन पेपर में, आप वर्धमान ह्रासमान जिसने नहीं किया है वर्धमान ह्रासमान देख के ही वो होपलेस हो जाएगा कि मैं क्या करूं। लेकिन अब आपको पता है कि Increasing Decreasing Function के लिए सिंपल सा डी वाई डी एक्स निकाल के पॉजिटिव आया तो Increasing है, और d y d x at that point negative आएगा तो वो ह्रासमान है। सिंपल से कंसेप्ट्स हैं। इतने के लिए चैप्टर को छोड़ना, भाई बड़ा कॉम्प्लिकेटेड चैप्टर होता तो मैं मानता चलो जी कुछ नहीं आया छोड़ दो इसे, मैं खुद ही कह देता, लेकिन ये चीज ऐसी है जिसे छोड़ना बेवकूफी होगी। अब सेकंड पार्ट में आप देखिए, इसमें आप D Y by D x निकालोगे at the point, D Y D x तो निकाल ही लिया है, एट द पॉइंट बस माइनस वन पॉइंट वन रख लो, तो x equal to minus one point one. तो जब आप रखोगे तो ये आपका नेगेटिव आता होगा, नेगेटिव आता होगा तो आप लिख दोगे अतः फलन f x, x equal to minus one point one पर ह्रासमान है। ये आपका ये भी प्रूफ हो जाता है। देखिए क्वेश्चन है हमारे पास, दिखाएं कि f x equal to x square minus x plus one अंतराल माइनस वन टू वन में ना तो वर्धमान है और ना ही ह्रासमान। इसका मतलब ये हुआ कि D Y by D x जो है वो इसके अंदर पूरे इंटरवल में ना तो वो पूरा पॉजिटिव ही रहता होगा और ना ही पूरा नेगेटिव रहता होगा। इसका मतलब ये है कहीं पर वो पॉजिटिव और कहीं पर नेगेटिव। अंतराल देख लीजिए minus one two one, zero अगर ये है आपका तो माइनस वन ये प्लस वन ये है, ये हमारे पास इंटरवल है और इस इंटरवल में हमें डिस्कस करना है। इंटरवल के कौन से पॉइंट्स हैं, ये ये पॉइंट्स हैं, इसमें इंटरवल में डिस्कस करना है आपको कि ये इसमें ना तो वर्धमान है, प्रूफ करना है बल्कि, और ना ही वो ह्रासमान है। तो पहले हम क्या करेंगे, y is equal to function हमें दिया है x square minus x plus one और इसका हम क्या करते हैं d y by d x निकाल लेते हैं। तो देखिए टू एक्स माइनस वन ये आपका d y by d x आ जाएगा। अब देखिए आपको x के बारे में करना है कि x मेरा क्या है और यहाँ पे तो टू एक्स है, तो हम क्या करेंगे यहाँ पे इसमें टू अगर कॉमन ले लें तो x माइनस हाफ इस तरह से लिख सकते हैं आप। अब देखिए मैं आसानी से देख सकता हूं कि x की वैल्यू टू देखिए हमेशा पॉजिटिव है, इसके ऊपर तो कोई मुझे डाउट है ही नहीं, ये तो पॉजिटिव है ही, ठीक है ना। अब आप देखिए x माइनस हाफ, यहां पर देखिए x हाफ x, पहले आप x माइनस हाफ यानी कि हाफ पॉइंट ले लीजिए, हाफ वैल्यू जो है कहाँ है, देखिए यहाँ पे है, ये आपका पॉइंट जो है वो हाफ का है, ठीक है, x इक्वल टू हाफ ये पॉइंट है। अब आप देखिए इस इंटरवल में अगर मैं x की वैल्यू हाफ से कम लेता हूं यहां से यहां तक, ठीक है ना, तो x माइनस हाफ क्या होगा, एक अलग नेचर रखेगा। और अगर मैं x की वैल्यू हाफ से वन के बीच में लेता हूं, देखिए मुझे तो डिस्कस तो सारे पॉइंट्स करने हैं, इस एक्सप्रेशन में x माइनस हाफ आ रहा है इसलिए मैंने हाफ पॉइंट पे देखा और हाफ से लेस वाले पॉइंट पे और हाफ से ग्रेटर वाले पॉइंट पे देखिए अलग अलग नेचर आएगा, ये ब्रैकेट की वैल्यू अलग अलग आएगी। मैं बताता हूं आपको कैसे। इक्वेशन नंबर इसको फर्स्ट, इसको फर्स्ट, इसको सेकंड मान लीजिए। तो अब हम देखते हैं फॉर एवरी एक्स, ठीक है ना, या बल्कि इस तरह लिख लें we see, we see that for every x Belonging to interval minus one to half, minus one से लेकर हाफ तक, समझ रहे बात, x की वैल्यू माइनस वन से हाफ तक कुछ भी लें तो देखिए माइनस वन से लेकर हाफ कुछ भी लोगे, ये आपका जो है चीज हाफ से छोटी ही पड़ेगी, और हाफ से छोटी चीज से हाफ जब सब्ट्रैक्ट करोगे तो आपका ये ब्रैकेट नेगेटिव आएगा, तो ये ब्रैकेट नेगेटिव आएगा और ये पॉजिटिव मल्टीप्लाई करके नेगेटिव आएगा। इसका मतलब फॉर एवरी एक्स इतना इतना d y by d x is negative, less than zero होगा। तो अतः हमारा इस इंटरवल में फंक्शन जो है वो, अ, ह्रासमान होगा, अतः फलन ह्रासमान है। मतलब इतने की बात कर दी मैंने, ये इतने में ये हो गया। Also we see that for every x belonging to interval मेरा हाफ से लेकर के वन तक की बात करें, माइनस वन से वन तक की बात करनी है ना, तो माइनस वन से तोड़ दिया, माइनस वन से वन तक को हमने तोड़ दिया दो इंटरवल में, माइनस वन टू हाफ और हाफ टू वन, ठीक है ना। और हाफ टू वन में देखिए अब आधे से बड़ी वैल्यू जब डालोगे तो बड़े में से छोटा घटाओगे तो पॉजिटिव आएगा, पॉजिटिव पॉजिटिव मिला के पॉजिटिव होंगे, d y by d x आपका जो है वो ग्रेटर देन जीरो आएगा, अतः फलन, अ, वर्धमान है, यानी कि इंक्रीजिंग फंक्शन है। समझ रहे हैं? तो आपका इंटरवल जो है ऐसा है कि जिसमें कुछ देर तक तो, अ, ज्यादा देर तक तो वो डिक्रीजिंग रहता है और थोड़े से इंटरवल में वो, अ, ह्रासमान हो जा, मतलब वर्धमान हो जाता है। तो पूरे इंटरवल की बात करें तो पूरे इंटरवल में कुछ ये इतने टाइम में तो वो डिक्रीजिंग है और इतने में इंक्रीजिंग है। तो ओवरऑल जब मैं बात करूंगा तो ये कंफर्मली मैं नहीं कह सकता कि ये इंक्रीजिंग है डिक्रीजिंग, इसका मतलब अतः अंतराल इतने में ना तो वर्धमान है ना ह्रासमान है। तो इसलिए मैं लिख दूंगा अतः फलन, अ, अंतराल माइनस वन टू वन में ना तो, ना तो वर्धमान है और ना ही ह्रासमान है। देखिए क्वेश्चन में लोग सोचते हैं कि मैं हर एक पॉइंट पे कैसे चेक करूंगा, तो आप इससे नेचर पहचान सकते हैं कि x माइनस हाफ, तो x की वैल्यू अगर मैं हाफ से कम लूंगा तो, अ, नेगेटिव आना है और x की वैल्यू हाफ से ज्यादा लूंगा तो पॉजिटिव आना है। थोड़ा सा, अ, अजीब सा लग रहा होगा आपको इन तीन चार लाइनों में, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन ये टू कॉमन क्यों लिया और ये सब क्या लिखा, ये अगर समझ में आ गया आपको तो बहुत अच्छी बात है। देखिए ये क्वेश्चन ये भी है, इंपॉर्टेंट है, मतलब आया तो नहीं है लेकिन मैं ये ज-, मतलब अंदाजा लगा सकता हूँ कि मतलब अगर आ सकता है पेपर में तो आया आ सकता है। ये दिखाएं कि फलन e to the power x for every x belonging to capital R पूर्णतया वर्धमान फलन है। आर मतलब रियल नंबर, मतलब माइनस इनफाइनाइट से लेके प्लस इनफाइनाइट तक के सारे एक्स ले लें, उस पर ई एक्स जो है वो वर्धमान है। तो देखिए इसमें आप सिंपल डेफिनेशन समझा दोगे, आप जानते ही हैं जैसे जैसे मैं एक्स बढ़ाऊंगा, मान लिया आप सपोज वन लिया टू लिया, तो e to the power one देखोगे और e to the power two, तो आपका जो है वैल्यू बढ़ती चली जाएगी।
पावर बढ़ाने पे बढ़ती कब है वैल्यू, जब आपका ये नंबर वन से बड़ा हो। और ई की वैल्यू आप जानते ही हैं टू और थ्री के बीच में होती है, पॉजिटिव भी होती है, टू थ्री के बीच में होती है। तो जब जैसे जैसे आपकी पावर बढ़ती जाएगी e to the power x, वैसे वैसे वैल्यू भी बढ़ती जाएगी। तो इसका मतलब यह है कि सिंपल आपको डेफिनेशन लिखनी है, समझ रहे हैं बात को। We see that, we see that पहले हम करके दिखा देंगे, x one comma x two for x one comma x two belonging to R. दो मैंने वैल्यू ले ली आर के अंदर, रियल नंबर में दो वैल्यू ले ली, ठीक है ना। और where x one greater less than x two, जिसमें से एक्स वन आपकी छोटी है और एक्स टू बड़ी है। For every, for x one x two belonging to R where x one we see, यहाँ पे लिखो we see that, we see that कि इस पर जब हम एफ एक्स वन निकालेंगे, यानी कि e to the power x निका, एक्स वन निकालेंगे और e to the power x two निकालेंगे, तो आप देखिए एक्स वन चूंकि छोटा है तो e to the power x one भी कम आएगा, और एक्स टू चूंकि बड़ा है तो e to the power x two भी बड़ा आएगा। तो छोटे पे ये छोटा x one x less than x two पे e to the power x one less than e to the power x two, ठीक है ना, ये कंडीशन आ गई, implies that x one x two, ठीक है ना, for x one less than x two implies that कि उसके ऊपर जो फंक्शनल वैल्यू है एफ एक्स वन वो भी एफ एक्स टू से छोटी है, इंप्लाइज that मेरा जो फंक्शन है f x is equal to e to the power x वर्धमान फलन है, इंक्रीजिंग फलन है, इंक्रीजिंग फंक्शन है। समझ रहे हैं आप? जो डेफिनेशन थी उसकी कि एक्स वन एक्स टू में से एक्स, एक्स वन छोटा एक्स टू बड़ा और फंक्शन भी उस पर छोटा एक्स वन पे छोटे पे छोटा बड़े पे बड़ा आ जाए, तो वही चीज मैंने डेफिनेशन एक तरह से घुमा फिरा के लिख दी है और यही इसी तरह से आपका ये क्वेश्चन जो है वो निपट जाएगा। आपको इसमें कुछ D Y by D x वगैरह ये सब चीज दिखाने की जरूरत नहीं है, आप बस वैल्यू देख लो कि हाँ भाई एक्स वन एक्स टू से बढ़ रहा है। ये बेसिक डेफिनेशन से सॉल्व हुआ है, डिफरेंशिएशन से ये सॉल्व नहीं हुआ है, क्योंकि आप इसका डिफरेंशिएशन लोगे तो फिर से ही टू द पावर एक्स आ जाएगा, तो उस केस में आप क्या समझा लोगे उसके अंदर। देखो जो बेसिक डेफिनेशन थी इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग की, हमने उसको अप्लाई किया है यहाँ पे, ठीक है ना। यहाँ पर अप्लाई हमने ये किया है कि हमने दो पॉइंट लिए इंटरवल में, x one x two, x one छोटा एक्स टू छोटा, तो एक्स वन पे फंक्शन की वैल्यू भी कम आ जाए और एक्स टू पे फंक्शन बड़ा है तो फंक्शन की वैल्यू भी ज्यादा आ जाए, यानी कि x one less than x two implies that f x one less than f x two आ जाए अगर, तो उस केस में हमारा फंक्शन जो है वो इंक्रीजिंग होता है। तो वो चीज हमने यहाँ पे दिखा दी कि हमने जो छोटा बड़ा लिया तो छोटे बड़े लेने पर जो है वो e to the power x one और e to the power x two में भी ये छोटा होगा वो बड़ा होगा। आप चाहे रीजन लिख दो इतना, बिकॉज यहाँ पे लिख दो because e lies between two and three, e जो है वो पॉजिटिव है और एक से बड़ा है, इसलिए पावर जब आप बढ़ाओगे तो उसकी वैल्यू भी बढ़ेगी। और एक्सप्लेन कर दीजिए। इसी तरह से क्वेश्चन है e to the power x की जगह e to the power minus x पूर्णतया ह्रासमान है, ये भी एक्सरसाइज में क्वेश्चन दिया है, बिल्कुल सेम टू सेम उसको आप डेफिनेशन के बेस पे सॉल्व कर सकते हो, ठीक है ना। एक आपका फंक्शन है, दिखाइए कि फलन कॉस एक्स, ठीक है ना, अंतराल zero to pi by two में, अंतराल zero to pi by two में ह्रासमान है, ह्रासमान है। तो देखिए आप zero to pi by two, देखिए कॉस की वैल्यू जीरो से नाइन्टी डिग्री में क्या होती है, कॉस की वैल्यू जो है जीरो वन, कॉस जीरो पे वन होता है और नाइन्टी पे क्या होता है, वो जो है आपका जीरो हो जाता है जाकर के, रहता तो पॉजिटिव है लेकिन वन से जीरो। तो अब देखिए आप अगर हम कॉस एक्स का ग्राफ खींचें तो जीरो और कॉस एक्स का ग्राफ ऐसे जाके जाएगा, जीरो से पाई बाई टू के बीच में इस तरह से ग्राफ होगा इसका, ठीक है। तो अब देखिए आप ये क्या है, जैसे आप इसमें कोई भी एक्स वन ले लीजिए, ये एक्स टू ले लीजिए, आपका यहाँ पे x one less than x two है, तो इंप्लाइज that x one पे वैल्यू बड़ी होगी, f x one greater than f x two. तो वी सी that ये लिख दिया जाएगा, आपको कुछ ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं है, कुछ दिखाने की जरूरत नहीं है, और एक्स्ट्रा में दिखाना चाहें आप ग्राफ तो ये और अच्छी बात है। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को भी, अ, उसी तरह से बेसिक डेफिनेशन के बेस पे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए अब हम थोड़ा सा, अ, उस पार्ट पे आते हैं जो टफ तो नहीं है लेकिन आपका दिमाग थोड़ा लगेगा, जिसकी रीजनिंग अच्छी है वो बहुत अच्छी तरह से समझ जाएगा और जिसकी थोड़ी सी प्रॉब्लम है तो उसको समझने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है ना। देखिए हम आपको बताना चाहते हैं कि इसका जो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड पार्ट है वो ये है कि वर्धमान तथा ह्रासमान फलनों के लिए अंतराल का निर्धारण। कहने का मतलब ये है कि हम आपको फंक्शन दे देंगे इक्वेशन वाइज, आपको ये बताना होगा कि ये फंक्शन जो है वो किस अंतराल में, यानी कि ए बी कौन सा अंतराल ऐसा है जिसमें कि ये इंक्रीजिंग बोल देगा या डिक्रीजिंग बोल देगा। कि मतलब हमने कोई फंक्शन दे दिया और हम पूछेंगे आपसे कि ये किस अंतराल में इंक्रीजिंग है या किस अंतराल में डिक्रीजिंग है, तो आपको वो अंतराल, वो इंटरवल फाइंड करना होता है। तो ये क्वेश्चन जो है वो थोड़े से इसलिए, अ, टेढ़े मेढ़े होते हैं क्योंकि इसके अंदर हमारे पास इक्वेशन नहीं बनती, इसके अंदर हमारे पास इनइक्वलिटीज बनती हैं। इनइक्वलिटीज मतलब जिसे असमिका कहते हैं, ठीक है ना, हिंदी में उसको असमिका कहते हैं, असमिका यानी कि जिसमें कि आपकी इक्वेशन नहीं बनेगी, जैसे आपका x लेस देन जीरो या x minus two less greater than zero, इस तरह की कंडीशंस बनती हैं। समझ रहे बात? तो ऐसी केसेस में कैसे सॉल्व करते हैं तो उसको जरा हम देख लेते हैं क्या, क्या कंडीशन है। देखिए इसके लिए तरीका क्या है पहले हम वो बता देते हैं। स्टेप नंबर वन में आप क्या करोगे, आप y is equal to f x इस तरह से फंक्शन लिख लोगे, ठीक है ना, जो फंक्शन दिया है उसको लिख लिया हमने। स्टेप नंबर टू में आप क्या करोगे, इसको dy by D x निकाल दोगे, ठीक है ना, इसका जो है आपने dy by D x निकाल दिया, या इसको dy by D x या फिर इसको हम एफ डैश एक्स भी लिख सकते हैं। इस तरह से एफ डैश एक्स जो है वो निकाल दिया। ये ऐसा लिखने से ये होता है कि हाँ भाई एक फंक्शन, एक एक्सप्रेशन ही लिख दिया हमने, को तो x square plus x something कुछ करके एफ डैश एक्स आ जाएगा, ठीक है ना, ये निकाल लिया।
अब ठीक है, दू, दूसरा स्टेप कंप्लीट हो गया। अब अगर यहाँ से आपका स्टेप नंबर थ्री जो चलेगा उसमें अगर आपका फंक्शन जो है वो इंक्रीजिंग, आपको इंक्रीजिंग के लिए इंटरवल फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे, इंक्रीजिंग के लिए अंतराल अगर निकालना है आपको तो उस केस में आप क्या करोगे, एफ डैश एक्स क्या होना चाहिए इंक्रीजिंग के लिए, ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, d x greater than zero ही तो होता है। और इस इनइक्वलिटी को सॉल्व करके आप एक्स की वैल्यू निकाल लोगे, जो भी इंटरवल आएगा इससे आपका इंटरवल निकल आएगा। कैसे, कहाँ, कैसे, क्यों, का, कैसे निकल करते हैं वो सब हम देखेंगे जब हम इसके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और अगर आपको डिक्रीजिंग ये फंक्शन कहाँ है वो इंटरवल, अगर उसके लिए इंटरवल डिक्रीजिंग के लिए इंटरवल अगर फाइंड करना है तो एफ डैश एक्स को आप क्या करोगे, लेस देन जीरो पुट कर दोगे और इस इनइक्वलिटी को सॉल्व करोगे और इस इनइक्वलिटी को सॉल्व करके एक्स की वैल्यूज निकालोगे और उससे आपका जो है वो इंटरवल फाइंड हो जाएगा। इनइक्वलिटीज को सॉल्व करना थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड पार्ट होता है, वो मैं क्वेश्चन के अंदर आपको बताऊंगा तो आपको ठीक तरह से समझ में आ जाएगा। आप ये प्रोसीजर नोट करें, फिर हम एक क्वेश्चन देखते हैं इसके ऊपर। वीडियो लाइक कर दें आप लोग जरा। अब देखिए इसके ऊपर एक क्वेश्चन देखते हैं, उससे आपके सारे दिमाग के द्वार खुलेंगे। देखिए क्वेश्चन है हमारे पास, यदि f x equal to two x cube minus nine x square plus twelve x plus fifteen, तो वह अंतराल ज्ञात करें जिसमें कि फंक्शन जो है वर्धमान है और ह्रासमान है। तो पहले हम फर्स्ट पार्ट ले रहे हैं वर्धमान के लिए। तो देखिए इसमें f x is equal to हमारे पास दिया है two x cube minus nine x square plus twelve x plus fifteen. आप एफ डैश एक्स जब निकालोगे तो ये देखिए कितना हो जाएगा, थ्री टू जा six x square minus nine two जा एटीन एक्स प्लस ट्वेल्व, बस इतना बचेगा आपका। अब देखिए इसमें से सिक्स कॉमन मिल रहा है तो सिक्स कॉमन ले लिया, x square minus three x plus two, ये आपका बना। इसको जरा फैक्टर कर दीजिए सिक्स और ब्रैकेट के अंदर क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर टू वन जा तो minus two x minus x plus two, ये हो जाएगा six x square x common तो x minus two minus one common तो एक्स माइनस टू, और ये आपका ब्रैकेट क्लोज हुआ। यहाँ से आपका हो जाएगा सिक्स ब्रैकेट में एक्स माइनस टू कॉमन तो ये आपका एक्स माइनस वन, इस तरह से हो गया। थोड़ा सा ये छोटा नंबर पहले लिख लेते हैं, बड़ा नंबर बाद में लिख लेते हैं। तो मैं ऐसा करता हूँ, ये सब मिटा रहा हूँ और क्योंकि मुझे समझाना ज़्यादा पड़ेगा यहाँ पे तो इसलिए मैं ये करता हूँ f dash x is equal to देखिए कितना आ गया, सिक्स ब्रैकेट एक्स माइनस वन, दूसरा ब्रैकेट एक्स माइनस टू, ये मेरे पास जो है वो आ, आ गई कंडीशन, ठीक है ना। अब इसमें देखिए वर्धमान के लिए, तो वर्धमान फलन के लिए तो ये आपका जो है वो क्या होना चाहिए, ये एफ डैश एक्स जो है वो यानी कि ग्रेटर देन ज़ीरो होना चाहिए। इसका मतलब ये हो गया कि six bracket x minus one bracket x minus two ये आपका ज़ीरो होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए ज़ीरो से। अब आप ये इसमें पता लगाएंगे कि आपका जो है वो इंटरवल कौन सा आ रहा है जो इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है। देखिए छः पॉजिटिव है, ये छः पॉजिटिव में कोई गड़बड़ नहीं करेगा। गड़बड़ कौन कर सकते हैं, ये लोग कर सकते हैं दोनों। इसकी वैल्यू पॉजिटिव और इसकी वैल्यू पॉजिटिव आ जाए तो भी ये पॉजिटिव बनेगा, और अगर इसकी वैल्यू नेगेटिव आ जाए, इसकी वैल्यू नेगेटिव आ जाए तो भी ये पॉजिटिव बन जाएगा। इसलिए आपको ये एक्स की वैल्यू ऐसी ढूंढनी पड़ेगी कि जिन पर जो है आप जो है वो, अम, ये कंडीशन सेटिस्फाई होती हुई दिखे, इन दोनों का प्रोडक्ट आता हुआ पॉजिटिव दिखे। इस चीज को पहचानने के लिए क्या तरीका है मैं समझाने जा रहा हूं। आप बिल्कुल इस पे विशेष दृष्टि बनाए रखें, बहुत स्पेशल नजर इसके ऊपर बनाएं और ध्यान से समझें कि मैं क्या समझाने जा रहा हूं। ऐसी जगहों पे क्या करते हैं, सबसे पहले जो पॉइंट्स हैं वन और टू, ठीक है ना, इन पॉइंट्स को आप नंबर लाइन पे ड्रॉ कर लें। जैसे ये आपका जीरो हो गई नंबर लाइन और आपने ये वन ड्रॉ कर लिया और ये टू ड्रॉ कर लिया, ठीक है ना। यहाँ ये आपका स्टार्टिंग माइनस इनफाइनाइट से है और एंडिंग यहाँ पे आपकी प्लस इनफाइनाइट से है। अब ध्यान से देखिए, इसमें जहां जहां पे ब्रेक है वन और टू, यहां से लेकर यहां तक, यहां से लेकर यहां तक और यहां से यहां तक, यहां तक, तीन हिस्से बनते हैं मेरे पास। एक हिस्सा ये बनता है, एक हिस्सा ये बनता है और एक हिस्सा ये बनता है। देखिए ये इनइक्वलिटी है, इक्वल टू का साइन नहीं लगा है। अगर इक्वल टू का साइन होता तो x equal to one, x equal to two answer मेरा आ गया था तुरंत। इनइक्वलिटी कैसे सॉल्व करते हैं उसका तरीका यहाँ पे देखिए आप। तो वन टू पे ब्रेक है तो मेरे पास x की वैल्यू मैं माइनस इनफाइनाइट से वन तक ले सकता हूँ एक तो, है ना। इसके अंदर ये आपका जो x है, इस ड्यूरेशन में आपका x जो है वो माइनस इनफाइनाइट से लेकर के वन तक है। इस ड्यूरेशन में आपका x वन से लेकर टू तक है और इस ड्यूरेशन में आपका x जो है वो टू से लेकर के इनफाइनाइट तक है, ठीक है ना। ये, ये ड्यूरेशन, तीन ड्यूरेशन हो गए। अब आप ध्यान से देखिए कि जब मेरा x माइनस इनफाइनाइट से वन तक होता है, यानी कि वन से भी छोटा होता है, तो वन से छोटी चीज पे जब आप ये ब्रैकेट देखोगे आके, तो वन से छोटी चीज से जब वन सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये भी नेगेटिव आएगा, और वन से छोटी चीज से जब आप टू सब्ट्रैक्ट करोगे तो वो भी नेगेटिव आएगा। नेगेटिव नेगेटिव मिला के पॉजिटिव हो जाएंगे, यानी कि ये वैल्यू इसको सेटिस्फाई कर रही है। इसका मतलब जो है ये वाली कंडीशन कहाँ सही है, यहाँ से यहाँ तक सही है। मैं इस पे ग्रीन लाइन खींच देता हूँ, इसको मैंने रेड सिग्नल से अब ग्रीन सिग्नल दे दिया कि यानी कि ये सारे पॉइंट्स इस कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहे हैं, ठीक है। अब आप देखिए, इसको मिटा देता हूं मैं।
अब आप जरा x one और टू के बीच में है, जरा उसे देखिए। तो x अगर मेरा वन और टू के बीच में है तो यहाँ पर आप देखिए क्या होगा, x one के बीच में है तो इसका मतलब ये हुआ वन और टू के बीच में है तो वन और टू के बीच में जब है तो यानी कि वन से तो बड़ा हो गया ना, तो बड़ा हो गया तो यानी कि वन घटाओगे तो ये तो पॉजिटिव आ जाएगा, लेकिन वो x आपका टू से तो छोटा ही है, तो छोटे से बड़ा सब्ट्रैक्ट करोगे तो ये नेगेटिव आएगा। अब ये पॉजिटिव है सिक्स, तो पॉजिटिव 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 और पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव, यानी कि ये चीज इसको सेटिस्फाई नहीं कर रही है, तो ये मेरा पार्ट रेड सिग्नल हो गया। ये पार्ट ऐसा x नहीं ले सकता मैं, क्योंकि वो ये x की वैल्यू वन से टू तक की वो इस इनइक्वलिटी को सेटिस्फाई नहीं कर रही है, ठीक है ना। अब इसके बाद मैं क्या करता हूँ, टू से इनफाइनाइट तक जाता हूँ। टू से इनफाइनाइट तक देखिए मैं इसको मिटा देता हूँ फिर से। टू से इनफाइनाइट यानी कि टू से बड़ी वैल्यू, टू से बड़ी वैल्यू लोगे तो दो उसमें से एक घटाओगे तब भी पॉजिटिव आएगा, टू से बड़ी वैल्यू में से टू घटाओगे तब भी पॉजिटिव आएगा, पॉजिटिव पॉजिटिव मिला के पॉजिटिव यानी कि सेटिस्फाई कर रहा है, ग्रेटर देन जीरो आ रहा है, तो इसका मतलब ये इंटरवल भी मेरा इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता है। तो मेरे ये जो तीन इंटरवल थे उसमें से दो तो ग्रीन सिग्नल में कन्वर्ट हो गए, एक हमारा रेड का रेडी रहा, ये हम नहीं ले सकते हैं। तो इसका मतलब ये हुआ कि मैं अब डायरेक्ट देखिए क्या लिखूंगा, ये इनइक्वलिटी आई है, इसका मतलब ये है कि इम्प्लाइज that इसके हिसाब से मेरा x जो है वो माइनस इनफाइनाइट से लेकर के माइनस इनफाइनाइट से लेकर के कहाँ से, माइनस इनफाइनाइट से लेकर वन तक है, और फिर साथ ही साथ जो है आपका टू से लेकर के टू से लेकर के और फिर उसके बाद प्लस इनफाइनाइट तक है। समझ में आ रही बात आपको? जो x है वो आपके तथा इतने तथा इतना, ये x जो है वो इसको सेटिस्फाई कर रहा है। ये मुझे बताइए आपको क्लियर है कि नहीं? तो इसका आंसर ऐसा लिखा जाएगा, implies that x belongs to, ठीक है ना, कितने कितने को, माइनस इनफाइनाइट से लेकर के वन तक का इंटरवल एक, यूनियन, यूनियन समझते हैं आप, यूनियन और इंटरसेक्शन, यूनियन का मतलब ये भी लेना है ये भी लेना है, ठीक है ना, यूनियन और आपका टू से लेकर के इनफाइनाइट तक, ये आपका इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है ना, कि आपका जो इंटरवल आया है वो थोड़ा सा दो टुकड़ों में आया है, माइनस इनफाइनाइट से वन तक एक इंटरवल ओपन है, माना माइनस वन ले सकते हैं ना माइनस इनफाइनाइट, इनफाइनाइट वाला हमेशा ओपन ही रहता है क्योंकि इनफाइनाइट का नंबर तो पता नहीं रहता है, और यूनियन यानी कि इसके साथ साथ आपका वो वाला हिस्सा भी, ये दो इंटरवल्स का यूनियन लेकर के तब आपका x जो है वो बिलोंग करता है। तो अंतराल हमारा ये ये आपका फाइनल आंसर आएगा फर्स्ट पार्ट का। अब देखिए मैं आपको सेकंड पार्ट समझाना शुरू करता हूँ। तो सेकंड पार्ट में जब आएंगे तो आप वही उसी तरह से एफ डैश एक्स तो निकाल रखा है आपने, ठीक है ना। अब आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, ह्रासमान फलन के लिए f dash x less than zero, यानी कि ये लेस देन जीरो आना है। तो अब हम इसमें कंडीशन सेटिस्फाई करा के देखते हैं कि आपका जो है वो नेगेटिव कब आएगा। तो आप देखिए नेगेटिव कब आएगा, जब एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव हो जाए तो नेगेटिव आ जाएगा। तो आप सबसे पहले देखो यहाँ पे, अब ये मैं जो तीनों रेड सिग्नल थे, अब देखिए ग्रीन में कौन जाएगा। तो यहाँ पर यहाँ पर देखिए आप, आ, सबसे पहले मैं इनफाइनाइट से वन तक की बात करता हूँ तो इनफाइनाइट से वन तक में आप देखिए ये आपका वन से छोटी चीज़, तो वन से छोटी चीज़ पे ये भी नेगेटिव, ये भी नेगेटिव, नेगेटिव नेगेटिव मिला के क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, यानी कि गलत, सेटिस्फाई नहीं कर रहा है, तो ये मेरा सिग्नल रेड का रेड ही रहता है, ठीक है। उसके बाद आप देखिए टू से बड़े पे देख लीजिए, टू से बड़े पे देखेंगे तो ये भी पॉजिटिव आएगा, ये भी पॉजिटिव, तो पॉजिटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, ये हमें तो लेस देन लाना है, तो ये सिग्नल भी मेरा रेड ही रहा। अब देखिए आपका, आप वन से टू में देखिए, तो वन से टू में अगर मैं देखूंगा तो आप यहाँ पे देखेंगे कि वन से टू में जो पॉइंट होगा वो वन से तो बड़ा होगा, वन से बड़ा है तो इसलिए ये पॉजिटिव हो जाएगा, लेकिन वो टू से छोटा है तो छोटे में से टू सब्ट्रैक्ट करोगे तो वो नेगेटिव आ जाएगा, पॉजिटिव नेगेटिव मिला के नेगेटिव ये सही सेटिस्फाई हो रहा है, तो ये मेरा सिग्नल ग्रीन में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है ना। अब मैं क्या करता हूं कि मेरे पास इंटरवल आ गया है केवल वन से टू तक, तो इसका मतलब ये हुआ इंप्लाइज that x मेरा बिलोंग कर रहा है किसमें, वन से लेकर के टू तक में, या इसको ऐसे भी लिख सकते थे x between one and two, ऐसे भी लिखा जा सकता है। पहले हमने पिछले में उसी में तो ऐसे ही लिखा था। तो अतः अंतराल जो है वो हमारा अंतराल वन कॉमा टू में फलन ह्रासमान है, ठीक है ना। तो ये मैंने क्वेश्चन इसलिए भी लिया है ताकि इनइक्वलिटीज को सॉल्व करना भी आप सीख जाएं और किस तरह से यहाँ से वैल्यू निकालनी है, नहीं है, बड़े आसान तरीके से इस तरह से हम नंबर लाइन का यूज करके इसको कर सकते हैं। यही इसका बेस्ट सूट, सूटेबल तरीका है और इसी से ही आपको आसान लग पाएगा। तो इस चैप्टर में हमारे पास बस ये कुछ कंसेप्ट थे और ये कुछ क्वेश्चंस थे। अ, मैंने हर टाइप के क्वेश्चंस की आपको प्रैक्टिस करा दी है और उम्मीद है कि अगर इनमें से कोई क्वेश्चन आपका आता है, हालांकि बोर्ड में नहीं आया कोई, तो अगर कोई क्वेश्चन आता भी है तो आप उसको आसानी से कर लेंगे, ठीक है ना। तो इसी के साथ मैं ये वीडियो ख़त्म करता हूँ। धन्यवाद।